वैसे तो इंडिया में बहुत सारे धर्म हैं, लेकिन एक धर्म यहाँ पे कॉमन है और वो है क्रिकेट। क्रिकेट में हर दिन मैच में कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन सा प्लेयर चलेगा, कौन सा बॉलर विकेट लेगा, कौन छक्का मारेगा, कौन चौका मारेगा, इंडिया में इसके ऊपर सट्टेबाजी का बाजार गर्म रहता है। लोग इसे सट्टेबाजी कहते हैं, गैम्बलिंग कहते हैं, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि ये अनुमान लगाना बच्चों का खेल नहीं है। इसमें भी दिमाग लगता है, इसमें प्रोबेबिलिटी होती है, इसमें मैथमेटिक्स होती है। और लिटरली जो क्रिकेट को बड़े अच्छे तरीके से जानता है, जो बारीकियों को समझता है, एक्चुअली वही इसका सही तरीके से अनुमान लगा के अच्छा पैसा कमा सकता है। और जो लोग नहीं जानते वो उसे सट्टेबाजी कहते हैं। तो ये एक तरह का एनालिटिक व्यापार है, बिजनेस है, और इसके बारे में आज बात करेंगे। क्यों बात करेंगे उसके पीछे का रीज़न है, एक तो हमारे मेहमान, आज हमारे साथ जो मेहमान हैं उन्होंने सिर्फ 21 साल की उम्र में इसी फैंटेसी से या वी कैन से इसी स्पेक्यूलेशन से, इसी एनालिसिस से क्रिकेट की बारीकियाँ जानकर करोड़ों रुपए कमाए हैं इतनी सी उम्र में। सबसे पहली बात। और दूसरी बात, क्रिकेट धर्म है। और सबसे खास बात, जब आईपीएल चलता है हमारे यहाँ पर या इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है, इंडिया ऑस्ट्रेलिया की सीरीज भी चल रही है, हर जगह पे आप देखोगे कि वहाँ पर एक चीज बड़ी कॉमन है, फैंटेसी क्रिकेट लीग। आज इसके बारे में बात करेंगे क्योंकि आज मुझे ऐसा लगता है कि इन सब के बड़े भाई, मुझे लगता है कि जानने वाले आज हमारे साथ पॉडकास्ट में है। Please welcome Anurag Lakshminath Dwivedi आज हमारे साथ है इस पॉडकास्ट में। So let's start the Arvind Arora show next episode with one and only the league expert, the fantasy league expert Anurag Dwivedi. Hi, how are you?
सबसे पहले तो बहुत अच्छा आपने इंट्रो दिया और आज मज़ा आया सुन के और मुझे लग रहा है कि इस इस पॉडकास्ट से ना काफ़ी सारे लोग आज बहुत कुछ सीखने वाले हैं। जो जो भी मतलब फैंटेसी के जो प्लेयर्स हैं ना, क्योंकि वो पक्का देखने वाले हैं, वो आपको पूरा टाइम देने वाले हैं।
देखो मैं
आप दो घंटे का पॉडकास्ट बनाओ, वो दो घंटे सुनेंगे और उनको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और कुछ बातें ऐसी होंगी जो उन लोगों के लिए होंगी, कुछ नहीं, बहुत सारी बातें ऐसी होंगी आप, क्योंकि वो आपके ऊपर आप क्या पूछते हो, मुझे पता आप बहुत कुछ अजीब गरीब पूछोगे, जैसा आपने पहले ही बोल दिया था मुझसे। तो लोगों को ज्ञान भी मिलेगा, फैंटेसी का भी ज्ञान मिलेगा और जो मेरी जर्नी है वो भी उनको पता चलेगी।
तो इस पॉडकास्ट का सबसे पहले सेंटर पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, हम लोग चाहते हैं कि अगर आपके पास घर पे टाइम है, जो कि आजकल के यूथ के पास बहुत है, तो बजाय रील में अपना टाइम वेस्ट करने के, आप अगर ऐसी चीज़, ऐसे एनालिटिक्स सीख लेते हो तो शायद आप अच्छा पैसा कमा लो। इन्होंने भी ऐसी टाइम पास से शुरू किया था, लेकिन आज करोड़ों रुपया कमा लिया है। और ये कोई सट्टेबाजी नहीं है, एनालिटिक्स है, सीखोगे तो मज़ा आएगा। सेंटर पॉइंट रहे, यही रहेगा, लेकिन कैसे ये लड़का 21 साल की उम्र में करोड़पति बन गया, कैसे अपने ख्वाब जी रहा है, उसके बारे में बात करेंगे। वो जानना भी ज़रूरी है क्योंकि तभी तो आपके अंदर, आपके दिल में ख्वाब पलेंगे। सबसे पहले तो सवाल कभी भी कंट्रोवर्शियल नहीं होते।
हमारा काम है ना?
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात।
लेकिन सवालों के जवाब जो होते हैं ना वो सवालों को कंट्रोवर्शियल बनाते तो आपको संभल के जवाब देना है और आपके जवाबों की हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है।
हाँ। नहीं नहीं, बिल्कुल मैं होशो हवास में हूँ, मैं एकदम संभल कर दूँगा।
है ना? और दूसरी चीज़ ये है कि हम लोग अपने जो मेहमान होते हैं उनको हम लोग एक मौका देते हैं पॉडकास्ट की स्टार्टिंग में। हम पूछते हैं कि भैया आप किस चीज़ के बारे में बात करना चाहते हैं किस चीज़ के बाद बा, बारे में बात नहीं करना चाहते हैं आप पहले से क्लियर कर दो।
ओके ओके।
तो मैं आपको कुछ ऑप्शंस दूँगा और आपको बताना है कि आप उसके बारे में बात करना चाहोगे कि नहीं बात करना चाहोगे ठीक है?
हाँ। ओके।
सबसे पहले ये जो फैंटेसी लीग्स होती हैं उनके बारे में बात करना चाहोगे?
बिल्कुल।
अपने करियर के बारे में?
एकदम कोई दिक्कत नहीं।
अपनी फैमिली के बारे में?
एकदम दिल खोल के।
दुबई की लाइफ के बारे में?
दुबई में वैसे मैं घूमा हूँ, घूमता हूँ, बट मैं वहाँ रहता नहीं हूँ, तो मुझे नहीं लगता मैं उतनी वैल्यू ऐड ऐड कर पाऊँगा इस टॉपिक पे। पर हाँ, जितना आप पूछेंगे, जितना मुझे पता होगा वो ज़रूर बोलेंगे।
अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में?
पर्सनल लाइफ मतलब गर्लफ्रेंड वाला <laughs> से जो होता है ना पर्सनल लाइफ, वो वाला वो सेगमेंट मत लाना, बाकी आप कुछ भी।
अब
आप मेरे जो सीक्रेट्स हैं, आप मेरी जो मतलब थॉट प्रोसेस है, मेरा जो माइंडसेट है, कब क्या रहता है, क्या कुछ कभी गलत किया है, क्या क्या शरारतें करी हैं, वो तो मैंने आज तक सोशल मीडिया बोला ही नहीं एक्चुअली। तो वो अगर आप पूछ लेंगे तो लोगों को मज़ा आएगा सुनने में, बट जो ये लड़की वाला सेगमेंट ये नहीं।
अपनी फैंटेसीज के बारे में?
हाँ बिल्कुल बात करेंगे।
करियर के बारे में?
एकदम, क्या मेरे गोल्स हैं, क्या हम करने वाले हैं, और मैं करियर किस चीज़ को बोलता हूँ एक्चुअली, मैं उस पर आज बात करूँगा।
अपनी स्ट्रगल्स के बारे में?
बिल्कुल, क्योंकि ये जो मेरे जो स्ट्रगल है ना, वो शायद लोगों को रुला दें इस पॉडकास्ट।
एंटरटेनमेंट के बारे में?
हाँ एकदम बिल्कुल करेंगे।
क्या बात है। और फाइनली पॉलिटिक्स के बारे में?
पॉलिटिक्स में मैं उतना हूँ नहीं, बट जो कुछ आ, कुछ ज़रूर कहना पड़ेगा, मतलब मैं कह दूंगा, जो मेरा मन है मैं ज़रूर कहूँगा।
इंडियन यूथ के बारे में?
हाँ बहुत कुछ कहना है।
क्या बात है।